हलो और वेल्कम गाईज मैं होत अस्खीर इस वीडियो के अंदर हम रियक्ट करने वाले हैं बहुत ही एक इंट्रेस्टिंग सा टाइटल है वीडियो का वैसे तो इम्रान रियास खान की वीडियो है लेकिन लेटेस वीडियो का टाइटल कुछ ऐसा है कि इसको देखना बनता ह क्योंकि इसके अंदर है एनलिसिस कंपेरिटिव एनलिसिस ऑफ पी टी आई एंड पी डी एम इस कप्तान कमिंग बैक टू पावर क्या सच में आ रहे है या नहीं आ रहे है वो देखेंगे एनलिसिस के आप बेसिस पर देखेंगे जानेंगे कि लेस्ट आदी वीडियो पाकिस्तान में दी गई है और आजकर इसका बड़ा चर्चा हो रहा है कि इमरान खान साब की गई जर्नल कमर जवेद बाजवा साब से मुलाकात हुई है उसमें कुछ चीजें तैह हुई हैं देखें मैं इसकी तस्दीक नहीं कर सकता अभी और मैं कोशिश करूँगा एक द खत्म होते चले जा रहे हैं यहीं पाकिस्तान की 13 पॉलिटिकल पार्टीज ने मुल्क के ताकतवर हलकों को कुछ चीजों का यकीन दिलाया था एक यह बताया गया था कि इमरान खान बिलकुल ना एहल हैं कोई काम नहीं कर सकते इन्होंने पाकिस्तान को तबाह कर दिया है पाकिस्तान में महंगाई बहुत स्यदा बढ़ गई है एक यकीन यह भी दिलुआया था कि हम बहुत लाइक हैं हम जब पाकिस्तान में हकूमत बनाएंगे तो पाकिस्तान की किसमत को बदल देंगे महंगाई बहुत स्यदा बढ़ने की वज़ा से लोग बड़ी दिक्कत का शकार हैं फिर कुछ और बहुत सरी चीज़ें जो पसे पर्दा थी ही ताकतवर हलकों के साथ इंपूर्टिड जो हुक्मरान बने बाद में पीडियम की जो जमातें थी उनकी बहुत सरी पसे पर्दा भी चीज़ें चल रही थी और इमरान حکومت ڈلیور نہیں کر پا رہی تھی लोग उसको पसंद भी नहीं कर रहे थे इम्रान खान साब का ग्राफ उपर जा रहा था जिद और अना भी उसके साथ साथ बढ़ती जा रही थी जो इम्रान खान के मुखालिब ताकत वर लो गया उनकी और ग्राफ इम्रान खान साब का उपर जा रहा था इम्पोर्टिट हुकूमत का नीचे आ रहा था इम्पोर्टिट हुकूमत ने का जी मुखिल फैसले करने पड़ेंगे तब ये मुल्क चलेगा तो उनको का गया जी करें मुखिल फैसले तो उन्होंने क्या किया मुश्किल फैसलों के नाम के अपर क्योंकि एकॉनमी तबाव हो गई थी, लोग ट्रस्ट नहीं कर रहे थे, पैसा नहीं निकार रहे थे मनी सर्कूलेशन पाकिस्तान में पैसे का जो सर्कूलेशन है वो रुक गया था तो ऐसे में इंपोर्टिट अकूमत ने चीजों की कीमते बढ़ाना शुरू कर दी पाकिस्तान में पैट्रोल प्राइस बगयरा और उनको मुश्किल फैसलों का नाम दे दिया, एकॉनमी का पठा और ज़्यदा बैठ गया फिर इन्होंने एक निया असरा दे दिया, ताकतवर हलकों को कि जी जब I.M.F. से पैसे मिल जाएंगे तो पाकिस्तान गुले-गुलजार हो जाएगा डालर का रेट जो है वो नीचे आ जाएगा, यार आपको डी जी आईस पियार ने एक दिन कहा था कि जब ये एक उमत बनी है, तो फिर स्टाक मार्किट भी इस तैकाम उसमें आया है और डालर का रेट भी जो है, रुपया भी मुस्ताकम हुआ है तो उसके बाद बस वो ही दिन था जिस दिन वो बेतर हुआ है, जिस दिन डी जी आईस पियार ने कह दिया था उसके बाद भी रुपया ने पीछे मुड़के नहीं देखा डालर के मुगाबले में रुपया की कदर जो गिरी है, वो पचास रुपय से ज्यादा गिर गिर गई है इंपोर्टिट कारवई डलने के बाद और स्टाउक मार्केट के अंदर तारीखी मंदियां हुई हैं इन महीनों में डी जी आईस पियार ने उसके बाद कभी स्ट्रीटमेंट दिया भी नी, पहले बाला भी नहीं देना चीए था गयर दरूरी ना मुनासिफ था, नहीं देना चीए था लेकिन उन्हें ने दे दिया तो अब उसके बाद दुबारा उन्हें कभी नहीं दिया कि डालर के साथ जो खिलवार इस हुकूमत ने किया है तो कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं जिसकी वज़ा से लोग ये शुबा उनके दमाग में पैदा हो रहा है कि शायद इंपोर्टिट हुकूमत से उसके सहूलतकार जो हैं, वो मायूस हो गए है और इंपोर्टिट हुकूमत ने जो वादे किये थे सहूलतकारों से वो पूरे नहीं कर पा रही तो ऐसी सूरते हाल में किस तरह इंपोर्टिट हुकूमत को कायम रखा जा सकता है फिर जो दूसरी पुलिटिकल पार्टि है, उनके मुकाबले में पाकिस्तान तरीके इंसाब उसको फिर मौका मिलेगा, वो अलेक्शन के अंदर ले जाएगी इस मुल्क को अलेक्शन होगा तो वो अलेक्शन तो नहीं हारने वाले, जो दिखाई दे रहा है कुछ बैक्डोर चैनल्स राप्ते हो रहे थे, ये मैंने आगो पहले भी कन्फर्म किया था पीटी आई के जो लोग कर रहे हैं वो भी मुझे पता है, और दूसरी जानिब से जिन से राप्ता होता है, वो भी मुझे पता है लेकिन प्रायरास्त मुला काथ का मुझे भी तक नहीं पता, हाँ ये जो बैक्डोर चैनल्स के राप्ते में बन्दों को भी जानता हूं, बाते क्या क्या हुई, उनमें से बेश्टर बातें भी मुझे पता है अब हुआ ये कि मैं आपको कन्फर्म करूंगा इसको, लेकिन इमरान खान साब का दबाओ लगता है, अब काम कर रहा है, अवामी दबाओ भी लगता है, अब काम कर रहा है और इम्पोर्टिट हुकूमत का नकमा पन, ना एहली, और काम ना करने की सलाहित, और पाकिस्तान की एकॉनमी को ना सुंभाल पाना, उनकी ये रविश भी काम कर रही है अब इम्रान खान साब की आप गोर करें तो नश्रियात बहाल हो गए हैं, उनको टीवी पे दिखाने पर पबंदी थी जो टीवी चैनल उनको दिखाता था, उस टीवी चैनल को बंद कर दिया जाता था लेकिन आज बड़े लंबे अर्से के बाद इंटरनेट बन इमरान खान साथ ने जब खिताब किया तो तकरीबन सारे टीवी चैनल उनका ये खिताब दिखा रहे थे वो पब्लिक से बात कर रहे थे एक तरफ पी टी आई का और एक तरफ पाकिस्तान का जंटा उन्होंने लगा रखा था जी एनन पे चल रहा था एर वाय पे चल रहा था जियो पे चल रहा था एकस्प्रेस पे चला दुनिया टीवी पे चला, हम टीवी पे चला, बोल टीवी पे चला, नाइटी डू पे चला ये रिपोर्ट किया है, जुमेर अली खान, जनलिस्ट ने सीनियर उन्होंने रिपोर्ट किया है समा ٹی وی عمران خان صاحب کو नहीं दिखा पाय, अलीम خان کے ذاتी نوعیت के मामला थैं और वो उनको लगता हैं उन्होंने कितना कारناमा किया है, अलीम خان को छोड़ के बाराल वो स्यासी तौर पे तो उन्होंने अपने आपको दफण कर लिया अलीम خان ने तो ये सारे टीवी चैनल पे अच्छानक इमरान खान साब बहाल नहीं हो गए मामला ये है कि इमरान खान साब के खिलाब जीन चेंज आपरेशन करने वालों को इस बात का एसास हो रहा है कि उन्होंने तारीखी नौयत की गलती कर दी है हसते खेलते चलते चलते मुलक का बिड़ा खरक कर दिया है और दूसरा उनको इस बात का एसास हो रहा है कि ये लड़ाई ऐसी नहीं है कि जिसको लड़ा जाए पाकिस्तानी हार मानने को तैयार नहीं है ना पाकिस्तानी हार मान रहे हैं ना जो लोग हक और सच की आवाज बलंद कर रहे हैं ना वो लोग हार मान रहे हैं लहाजा रिजीम चेंज करने वाले जो हैं अब उनोंने चीज़ों को अपने आपको ऐसा लगता है कि बजार न्यूटरल करने का फैसला किया है इसमें शेबास गिल्साब की रहाई भी हो गई है और जल्दी इमरान खान साब लांग मार्च का एलान भी करने वाले है अब इम्पोर्टिट हुकूमत के पाथ जो बड़ा चांस है वो यही है कि वो जल्द असजद इल्टखाबात में चले जाए अगर इमक्रान खान ने ताकत के बल्बूते पे या खौमत के बल्बूते पे य हौकूमत को गिराया तो फिर इम्ग्येड के सेलाब को या सुनामी को कोई नही रोख पाएगा और उन्हें कारकुनान की लाशे मिलने और उसके बाद सामने आने वाले अवामी रद्धे अमल से अगा किया है अब देखें M.K.M. की लाशे मिलेगी तो M.K.M. को वोट मिलेगा ये भी होता है आपको पता है पाकिस्तान में इस तरह तो वोट मिलते हैं और ये तो होता है अब ये कौन मासून शेरीों को कतल कर रहा है और कौन इस तरह लाशें मिलने का सिलसला क्यूं जारी है दूसरी जाने अधर स्वाट के अंदर जो है वो देशतगरदी की वारदाते हो रही हैं जो इनताई अफसोसनाक हैं सवाट के शेरी जो हैं वो सरापा है तजाज है इस सारे मामले पे तो ये सारी चीज़ें खास ही अफसोसनाक है अच्छा इसमें नवाज शेरीफ साब का क्या बनेगा MQM ने तो ये इशारा दे दिया बलुचिस्तान अवामी पार्टी भी आप देखेंगे और कुछ और लोगों को भी आप आने वाले दिनों में देखेंगे क्या वो पाकिस्तान वापस आने के बाद सियासत में इसा लेंगे ये वो बड़े सवालात हैं जिनके जवाबें नहीं लेगिए मिया नवाश्री जब चाहते हैं कि उनको सारा कुछ मिले और वो उसके मतले में किसी को कुछ भी ना दें तो ऐसे नहीं होता आप मेरी बात समझ गए होगे जो मैं कह रहा हूँ क्योंकि जो जो बाते जो जो बाते ताकतवर लोगों से पीडियम की जमातों ने खास तोर पे नून लीग ने किये थे वो पूरे नहीं हुए इस मुल्क की एकॉनमी को उन्होंने पठा बठा दिया अवाम का इतमाद वो हासिल नहीं कर सके लोग उनकी शकल नहीं लिखना चाहते सलाब मतासरीन की मदद में वो मुकमल दोर पे नाकाम रहे खारजी और दाखली दोनों महादों के उपर फेल हो गए आईमफ के साथ दुनिया का तारीख का बत्तरीन मौाइदा किया इस इंपोर्टिट सरकार ने और उसके बाद आईमफ से पैसे मिलने के बवजूद रुपे की कदर गिरती चली गई इमरान खान साथ ने आज बड़ी डिटेल के साथ बात की है उन्होंने क्या कुछ कहा है वो मैं आपको बात में बताता हूँ लेकिन शेबाज श्रीफ साथ के कारनामे आप चेक करें कि उन्होंने वरान खान साथ को एक और जुमला दे दिया है सुनने के लिए जुमला बड़ा मदेदार है किसी दोस्त मुल्क को टेली फून करूं तो वो कहते हैं मांगने के लिए आ गया है तो मियास अब आप तो खुद कहते हैं कि आप फकीर है आप तो खुद कहते हैं कि यूर अ बैगर तो वो यही समझेगा कि आप मांगने के लिए आ गया है अब शेबाज श्रीव की एक तस्वीर है वो उसको हीरो बनाकर पेश किया जा रहा है ये तस्वीर आप देखें ये नून लीग ने इसको पोस्ट किया और बहुत सारे उनके जो दानिशवर हैं या उनके जानने वले हैं या पीमलन की पार्टी के लोग हैं उनके अपने अफिशल अकाउंट है वो सारे इसको शेयर कर रहे हैं इसमें सिर्फ शेबाज श्रीव को कलरफुल दिखाया गया है और बाकी जितने लीडर्स वहां मौझूद हैं उर्दगान हैं या पे पेटन हैं कुछ और लोग हैं सेंट्रल इशिया के एक दो लीडर ने उनमें कुछ लोग जो हैं वो चार-पांच लोग शेबाज श्रीव की तरफ देख रहे हैं तो इस पे पीमलन ने लिखा क्या है आफ्टर फॉर लॉंग येर्स पाकिस्तान फाइनली गैट्स अ लीडर हूँ कुमेंड्स ग्लोबल रिस्पेक्ट अब वो ये कह रहे हैं कि चार साल के बाद पाकिस्तान को एक ऐसा रहनुमा मिला है जिसे आलमी सता पे इज़त मिल रही है वाँ वाँ ये शाबाश श्रीफ साब की तस्वीर आप देखें कितना प्यारा लग रहा है अब दरा चंद सेकंड की वीडियो एजरत देख लें आप चंद सेकंड की ये देखें ये वीडियो आपको क्या बता रही है ये वीडियो आपको ये बता ले है कि ये सारे लोग जो यहां मौझूद थे सामने मुख्तलिफ किसम की मठाईयां और खाने पड़े हुए थे ये सारे लीडर अंदर से बात करते हुए चलते आ रहे थे और शवाज श्रीफ साब को इनोंने नुक्रे लगाया हुआ था साइड पे इन सबने सबसे पहले उसको चका उठाया उसको खाया उसको इंजॉई कर रहे थे तो शवाज श्रीफ साब जो हैं वो पीछे खड़े हुए थे शर्मा रहे थे तो उनमें ते किसी न हidée भी खिला दें जब शवाज श्रीफ साब और वो बंदा उसने इशारा किया मियां साब की तरफ तो एक लमे के लिए चंद लोगों का चेरा उस तरफ हूआ ये उस एक लम्हे की तस्वीर है सिरफ और PMLN ऐसे बता रही है कि ज़से शवाशी साथ ने मजमा लगाया हुआ था और आदा गहंटा बात करते हैं और ये सारे मिया साथ को देखते हैं ऐसा नहीं हुआ मिया साथ पीछे शर्मिंदा शर्मिंदा खड़े से मिया साथ को किसी बंदे ने कहा कि जनाब आप ये देखें तो इदर आए इसको आपको आप खिलाते हैं या मिया साथ ने को या की जमला बोला और आगे आगे उसको उठाया चका और निकल गया है वापस पीछे चले गया है आए जो वीडियो नहीं बना करती थी तब सिर्फ और सिर्फ तस्वीरें हुआ करती थी और उन तस्वीरों में इस तरह के स्टंट इस तरह की जादूगरियां इस तरह की दो नम्रियां ये चल जाती थी लेकिन आप नहीं चल सकती है अब वीडियो आता नहीं था ना कुछ और वो वीडियो सामने ही तो पता चला कि एक आदमी बहुत मस्कीन दिखाई दे रहा इसमें अनफार्चुनेटली हैं तो वो पाकिस्तान के वजिर आदमें पाकिस्तान की इज़त हैं लेकिन क्या करें वो खुद कहते हैं कि बैगर्ज और नौट चूजर्स ऐसी अरकदे करेंगे तो इसी तरह को उनके अपर तजिया हो सकता है तो अब वो शबाशिक साब को हीरो बनाने की नाकाम कोशिश की गई जो बुरी तरह फ्लॉप होकर नाकाम हो गई है अब एक और खबर है वो मैं आपके सामने लगता हूँ बलकि छोड़ी छोड़ी दोचल खबरें वो आप देख लें उसके बाद मैं को बताता हूँ कि इमरान खान साब ने क्या कहा है सानिया निश्टा साहिवा ने एक ट्वीट करके एक बड़े आहम मसले की तरफ निशान दे की है मैं चाहता हूँ कि आप भी उसको जरा सुन लें वो कहिए रही है कि 29 अगस से जब इमरान खान साब ने टेली थान की थी तो तब से अब तक 3.884.6 मिलियन डालर्स क्रेडिट कार्ड की ट्रांसेक्शन के तायद वसूल हो चुके है तीन इशारिया आप 9 समझ लें आप तीन इशारिया 9 मिलियन डालर्स जबके 17.9 मिलियन डालर्स ये जो है ये क्रेडिट कार्ड की इसकी अदाइगिया जो है ये नाकाम हुई है और स्टेट बेंक आप पाकिस्तान इस मसले को देखे ये खतरनाक है बहुत सर लोग जो क्रेडिट कार्ड के दिरीए पाकिस्तान को फंड करना चाहते है उनमें सिर्फ 3.9 मिलियन डालर्स फंड हो सका 17.9 मिलियन डालर्स फंड नहीं हो सका वो जो ट्रांजेक्शन्स हैं वो नाकाम हुई है और क्या ये डेलिबरेटली किया जा रहा है ताकि इमरान खान के उस अकाउंट के अंदर या उस मदद करने वरी टेली थौन के दरीए जो पैसे आ रहे थे उसके अंदर खलल डाल के उसकी अमाउंट को कम किया जाए और हर जगा पे बैंक्स ये कोशिश करते हैं आउने दालने ये श्यवाषिक की अकाउंट पे नहीं डालने तो फिर उस आप्ष announcements के उपर जाने देते हैं अब आजा हैं इमरान खान साब ने क्या कहा खिताब तौन कोशाब ने आज किया है और खिताब में अमरान खान साब ने बहुत सारी आहम बाते किये उन्हें ने कहा कि मुझे अब खौफ हो रहा है कि मुल्की मईशत को गिरने से बचाने का मौजूदा हुकूमत के पास कोई तरीका नहीं है अपनी कौम को अगा करना चाहता हूँ जिस तरह मुल्की मईशत तेजी से नीचे जा रही है अगर इस मुल्क में सियासी स्थाकाम ना आया तो मईशत को गिरने से बचाना मुश्किल हो जाएगा मैंने अपनी माशी धीन के साथ बैटकर मईशत पर तबादला ख्याल किया है यह आज ही किया है मैं आलमी मालियाती फंड आयमेफ की तरफ से पाकिस्तान के लिए जारी कीगी रिपोर्ट और मुल्की मईशत पर वर्ल्ड बैंक के बियान का भी हमने जायजा लिया है मुझे इस बात का खौफ है कि जब तक मुल्क में सियासी स्थाकाम नहीं आता माशी स्थाकाम नहीं आ सकता मुझूदा हुकूमत की साक ना पाकिस्तान के अंदर है और दाही बाहर यहां तक कि मुल्क की फिनेंशल मार्कीट्स में भी इस हुकूमत की कोई एहमियत नहीं रही जैसे ही आयमेफ का फैसला आएगा यह कहते थे तो एक दम सब ठीक हो जाएगा और रुपया मश्बूत हो जाएगा मगर हालात कौम के सामने हैं इन्होंने आयमेफ की तमाम शरायत भी तसलीम की जिसके बाद मुल्क में तारीखी महंगाई हुई पाकिस्तान की तारीख में ऐसी महंगाई पहले कभी नहीं हुई मगर इन्होंने इन्टकाबाद में ताखीरी हर्वें इस्तेमी, यह चारहे हैं मगर इसका नक्सान पाकिस्तान को होगा अगर कोई यह समझता है कि इसका नक्सान हमें होगा तो मैं आँच 70 बरुस की आमर में आपको यह बता रहा हूँ और यह दावा करता हूँ है कि हमें तवाप शुदा पाकिस्तान मिला मगर हमें पाकिस्तान मिला जैसा हमें मिला वो भी सबको पता है पिर इमरान خàcies नें बताया कि ज़रे मबादला के जगायर कैसे नों ने गम किये हैं किस त्रीके दे पाकिस्तान का जो बैरूनी खसारा है उसको बहुत ज़्यदा बढ़ा दिया है फिर अमरान खान साब ने बताया कि आई एमेफ से जो मौइदा किया गया उसमे एक इस किसम की कमिया है फिर उसके बाद बताया कि डॉलर जो है वो 50 रुपए के करीब उसकी कीमत बड़ी है 50 रुपए से ज़्यद दे रहा था 150 में अब पेट्रॉल जो है आलबी मंडी में उससे बहुत सस्ता है और मौझूदा हुकूमत 236 रुपए लीटर दे रही है फिर इमरान खान साब ने का कि आटे की कीमत 50 रुपए किलो थी हमारे दोर में और अब 125 रुपए किलो तक पहुंच चुकी है डालों क की की मतें बताईाईई। पाम अल की की मत बताई गी की मत बताईई। इमरान खान साब ने अजब महंगाई के आ उपर और एकॉनिमी के ओपर पूरा पोस्ट मार्टम किया है इंपोर्ट्टिड हुकूमत का और हर चीज़ बताने के बात उन्होंहंने जो आखरी बत की वो बहुत बहुत बदलाव है और IMF से पैसा लेने के वाद सब कुछ ठीक हो जाएगा मतलब उनके साथ जारने के बाद तो वो चीज़ें अब उल्टी हो गई है एक जो नस जो फड़कती है उसकी तरह से कुछ ठीक हुआ भी था इनोंने बताया था कीमत है वो सही हुई थी सिच्टूइशन में बहुत ज़दा ओर IMF खान को बहुत जढ़े टैंशन के साथ उन्होंने यह सब चीज़ें बताई है कि महंगाई ऐसे ऐसे हो रही है और आने वाले टाइम में बहुत ज़धा खतर ना गया गगर जल्डी से जल्डी हकूमत को अपने अपनी हकूमत को न देख रही है नाम रोशन हो रहा है चार साल बात वह वाली पिक्चर जो थी शहाँ शरीप को उसमें उनका फेज जोटा कलर्ड था बाकी ब्लेक इन वाइड ताकि फोकस उन पर रहे सो मैं भी यह सुच रहाता है यार बड़े लोग देख रहे हैं क्या चक्क कर है लेकिन वीडियो देखकर यार बड़ी अजीव से लगा यार कि क्या यार कुछ भी बनाते है यार कुछ भी बोलते हैं लोग मतलब जो सचे वो तो बोलो सब के सामने आई जाता है आज कल नहीं यो भी है यार इसमें exposed कि आया इनो नहीं इमरान रियास खान ने ज्यादा वक्त कुजरता जाएगा उतनल ज्यादा नुकसान जहिलता जाएगा पाकिस्तान क्या कहते हो इस सब के बारे में comment section वहता हो एंड करते हैं इस वीडियो को मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक के और साइन आफ